बोलने वाली गुफा। एक जंगल में खरनखर नामक शेर रहता था। एक दिन वह शिकार की तलाश में बहुत दूर निकल गया। शाम हो चुकी थी, कोई शिकार हाथ नहीं लगा था। ऊपर से वह थककर चूर हो चुका था। तभी उसे एक गुफा दिखाई पड़ी। वह गुफा के अंदर चला गया। गुफा खाली थी। शेर ने सोचा, अवश्य यहाँ रहने वाला जानवर बाहर गया है। रात होते होते वह गुफा में वापस ज़रूर आएगा। ऐसा करता हूँ, तब तक यहीं छुप कर बैठता हूँ। जब वह जानवर आएगा तो उसे मारकर खा जाऊँगा और अपनी भूख मिटाऊंगा। वह गुफा में एक कोने में छुप कर बैठ गया। वह गुफा दक्षिपूछक नाम गीदड़ की थी। जब वह लौट कर आया और गुफा के पास पहुंचा तो देखा कि शेर के पंजों के निशान उसकी गुफा के अंदर जा रहे हैं, लेकिन बाहर आते हुए पंजों के निशान उसे दिखाई नहीं पड़े। वह समझ गया कि उसकी गुफा में कोई शेर गया है। उसे यह भी संदेह था कि वह अब भी अंदर ही बैठा हुआ है। यह पता लगाने कि शेर गुफा में बैठा है या नहीं, उसने एक युक्ति निकाली। गुफा के द्वार पर खड़ा होकर वह तेज आवाज में बोला, मित्र, मैं वापस आ गया हूँ। तुमने कहा था कि मेरे वापस आने पर तुम मेरा स्वागत करोगे, लेकिन तुम तो चुप हो। क्या बात है, तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो? जब गीदड़ की आवाज़ शेर के कानों में पहुंची तो उसने सोचा कि यह गुफा अवश्य गीदड़ के आने पर उसका स्वागत करते हुए कुछ कहती है। शायद मेरे यहाँ होने के कारण आज ये चुप है। अगर गुफा कुछ न बोली तो कहीं गीदड़ को संदेह न हो जाए और वो वापस न चला जाए। इसलिए वह गरज कर बोला, ओ मित्र, तुम्हारा स्वागत है, जल्दी अंदर आओ। शेर की गरज सुनकर गीदड़ डर गया। वह उल्टे पैर वहां से भाग गया। इधर शेर बहुत देर तक गीदड़ के इधर शेर बहुत देर तक गीदड़ ने अंदर आने की प्रतीक्षा करता रहा, लेकिन सब व्यर्थ रहा। अंत में वह समझ आ गया कि गीदड़ उसे मूर्ख बनाकर भाग गया और शेर को अपनी मूर्खता पर बहुत क्रोध आया। किंतु अब वह क्या करता है, शिकार उसके हाथ से निकल चुका था। तो इस कहानी से हमें बच्चों क्या सीख मिलती है कि भविष्य के संकट को भाप कर जो बचने की युक्ति निकाल ले वह बुद्धिमान होता है। तो ऐसी ही प्यारी प्यारी कहानियाँ सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में बताइए बताइएगा आपको कहानी कैसी लगी।